इस वीडियो में ये क्वेश्चन है हमारा, ये जो क्वेश्चन दिया है इसको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करेंगे वो हम देखेंगे। इस क्वेश्चन में मेनली एक डायोड लगा हुआ है। मेन इस diode based सर्किट को कैसे सॉल्व करेंगे ये देखना है और ये प्रोसेस सीखेंगे। तो जिस भी सर्किट में डायोड दिया है तो सबसे पहले हमें ये चेक करना होता है कि हमारा जो डायोड है ये फॉरवर्ड बायस में है या रिवर्स बायस में, इसको हम मुझे चेक करना है, फॉरवर्ड है या रिवर्स बायस। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, डायोड को ओपन सर्किट मान लेते हैं फर्स्ट केस में। फिर चेक करते हैं कि जो डायोड के अक्रॉस वोल्टेज है वो भी गामा से ज़्यादा है या, या कम है। ज़्यादा है अगर भी गामा से तो यानी डायोड मेरा फॉरवर्ड बायस में है, तो हम उसको ऑन सर्किट से रिप्लेस कर देते हैं। ऑन सर्किट से रिप्लेस करने का मतलब जो डायोड का वोल्टेज है भी गामा वोल्टेज को in series with R F resistance, but यहाँ क्वेश्चन में अगर आर एफ रेजिस्टेंस नहीं दिया है तो आर एफ रेजिस्टेंस ज़ीरो हो जाएगा। और जब रिप्लेस करेंगे तो उस समय ध्यान रखेंगे कि जो डायोड का जो पॉजिटिव पी टर्मिनल होता है, जैसे यहाँ पे जो डायोड मेरा ये है, ये वाला पी टर्मिनल है और ये वाला एन टर्मिनल है, तो पी को हमेशा बैटरी के पॉजिटिव साइड से जोड़ेंगे और एन को नेगेटिव से, बस इतना ध्यान रखना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन में हम मान लिए कि सबसे पहले मेरा डायोड क्या है, ओपन सर्किटेड है। तो ओपन सर्किट है तो जब ओपन किए तो हम डायोड को देखिए ओपन कर दिए तो मेरा ये वाला ये वाला सर्किट बना। इस सर्किट में आप देखिए ये ब्रांच में भी कहीं से कोई करंट नहीं आ रहा है, ये ओपन हो गया और ये ब्रांच भी आपका ओपन हो गया, तो कोई लूप कंप्लीट हो ही नहीं रहा है। तो इसका मतलब दोनों ही ब्रांच में, इस वाले ब्रांच में भी करंट आपका ज़ीरो हो गया और इस वाले भी ब्रांच में भी देखिए कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है, यहाँ भी करंट ज़ीरो हो गया। यानी जब दोनों ही ब्रांच में करंट ज़ीरो है तो ये वाला जो, ये जो माइनस सेवन वोल्ट पोटेंशियल है, एब्सोल्यूट पोटेंशियल, ये यहाँ पे भी माइनस सेवन वोल्ट ही होगा, ठीक है। और ये जो माइनस थ्री वोल्ट पोटेंशियल है, वोल्टेज है, यहाँ पे भी माइनस थ्री वोल्ट होगा। तो ये जो माइनस थ्री वोल्ट है ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो यही जो भी आउटपुट है, ये वाला टर्मिनल, यही तो पी पॉइंट से डायोड के पी टर्मिनल से कनेक्टेड था, यानी वी पी हो गया आपका कितना, वी पी आ गया माइनस थ्री वोल्ट, क्योंकि इस पर अगर रेजिस्टेंस के अक्रॉस अगर कोई करंट पास नहीं हो रहा है तो दोनों ही एंड का वोल्टेज सेम रहेगा। तो यहाँ माइनस थ्री वोल्ट है तो यहाँ भी माइनस थ्री वोल्ट होगा, यानी ये पूरे वायर में हर जगह माइनस थ्री वोल्ट वोल्टेज में हर जगह रहेगा। तो इसी, इस तरीके, इससे पता चला मुझे कि वी पी जो है माइनस थ्री वोल्ट आ गया। उसी, उसी तरीक़ा से ये वाले रेजिस्टेंस में देखिए, अगर इसमें भी करंट आपका जीरो फ्लो हो रहा है, यानी ये जो माइनस सेवन वोल्ट है यहाँ भी माइनस सेवन वोल्ट ही होगा और यही आपका वी एन के इक्विवेलेंट हो जाएगा। तो वी एन आ गया माइनस सेवन वोल्ट और V P minus V N जो निकालेंगे तो V P minus V N निकालेंगे तो minus three minus minus seven यानी कितना आ गया फोर वोल्ट। तो ये फोर वोल्ट जो है आपका ग्रेटर देन है भी गामा, यानी ये फोर वोल्ट जो आपका आया ये greater than V gamma, V gamma कितना दिया है जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट, यानी मेरा जो डायोड है फॉरवर्ड बायस में, इससे मुझे ये पता चला डायोड मेरा फॉरवर्ड बायस में। तो जब डायोड फॉरवर्ड बायस में होता है तो क्या करना है कि सिंपल डायोड के सर्किट को इसके ऑन सर्किट से रिप्लेस करना है। ऑन सर्किट से रिप्लेस करने का मतलब जो डायोड का, का जो वोल्टेज है, पोटेंशियल है, उसको एक बैटरी से in series with R F resistance है, बट क्वेश्चन में आर एफ रेजिस्टेंस तो जीरो दिया है, तो यहाँ पे आर एफ रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा। तो जब रिप्लेस करके जो हम इक्विवेलेंट सर्किट बनाएंगे, ये मेरा ये सर्किट ये बनेगा, ये वाला। आप यहाँ देखिए, अब यहाँ पे जैसे डायोड मेरा ऐसे था इस तरीक़ा से, तो ये वाला आपका पी है टर्मिनल, पी साइड है और ये एन साइड है, तो पी जो किधर जाएगा बैटरी के प्लस साइड से, इसलिए यहाँ पे जब इसको बैटरी की तरह बनाएंगे, जो बैटरी का बड़ा डंडा है पी की तरफ लिखेंगे, इधर प्लस और एन को माइनस की तरफ। तो इस तरीक़ा से हम ये सर्किट बना लिए। अब ये जो है ये वाले ब्रांच में, यहाँ भी तो लूप बन नहीं रहा, लेकिन इस ब्रांच में हम के वी एल लगाएंगे। तो इस ब्रांच में जब के वी एल लगाएं तो यहाँ पे आपका माइनस सेवन वोल्ट है, यहाँ पे माइनस सेवन वोल्ट है जो कि एब्सोल्यूट पोटेंशियल है। तो जब भी हम के वी एल लिखेंगे तो एब्सोल्यूट पोटेंशियल को एज it is लिखेंगे, माइनस सेवन वोल्ट लिख लिए। अब आगे जा रहे हैं तो रेजिस्टेंस आ रहा है, और इस क्वेश्चन में जैसे दिया था डायरेक्शन, करंट का डायरेक्शन कि इधर फ्लो हो रहा है, तो हम भी मान लिए, हम भी मान लिए कि करंट आपका इस तरह ही करंट फ्लो हो रहा है। अब अगर करंट का वैल्यू और डायरेक्शन दोनों सेम आ गया, पॉजिटिव आ गया, इसका मतलब हम जो माने वो सही है। अगर करंट माइनस में आएगा, इसका मतलब हम जो डायरेक्शन माने उसका जस्ट अपोजिट में करंट फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए, अब के वी एल लिखना जब शुरू करेंगे तो minus seven volt absolute potential लिख लिए। अब आगे रेजिस्टेंस है वन किलो ओम का, तो जब करंट हम माने इधर की तरफ जा रहा है, यानी यहाँ पे रेजिस्टेंस में ड्रॉप होगा प्लस से माइनस, तो ड्रॉप को हम लोग माइनस से दिखाते हैं, तो seven one kilo ohm into I, तो वन आई हो गया। फिर आगे बैटरी है माइनस से प्लस, तो माइनस प्लस जब भी बैटरी को हम लोग देखते हैं तो प्लस से लिखते हैं, तो प्लस कितना हो गया जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट। अब यहाँ भी रेजिस्टेंस है, यहाँ पे अगर ड्रॉ, करंट ड्रॉप होगा प्लस से माइनस, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस का फाइव आई, और ये इक्वल इक्विवेलेंट किसका हो जाएगा, ये वाला एब्सोल्यूट पोटेंशियल का माइनस थ्री वोल्ट। तो जब फिर जब इस यहाँ से इस इक्वेशन को सॉल्व कीजिएगा, तो जब इक्वेशन को सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से आपका करंट का वैल्यू कितना आ जाएगा, आई बराबर आ जाएगा, देखिए minus three by minus three point three by six, यानी ये हो जाएगा आपका zero point five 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 milli ampere, और ये माइनस में आएगा। यहाँ देखिए, तो ये माइनस क्या बता रहा है कि हम जो करंट का डायरेक्शन माने हैं, ये, ये करंट का डायरेक्शन, करंट एक्चुअली में ऐसे नहीं फ्लो हो रहा है, करंट इसके जस्ट अपोजिट फ्लो हो रहा है और ऐसे करंट फ्लो हो रहा है। और जब भी डायोड आपका फॉरवर्ड बायस में होगा तो करंट आपका पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ही फ्लो होगा, कभी भी नेगेटिव से पॉजिटिव फ्लो नहीं होगा। यानी ये जो हम डायरेक्शन माने गलत है, करंट आपका पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ही जाएगा।
तो ठीक है, माइनस से मुझे पता चल गया zero point five five milli ampere current हो गया। अब देखिए, अब मुझे भी इस क्वेश्चन में एक्चुअली करंट का डायरेक्शन भी निकालना था और मैग्नीट्यूड भी और एक भी आउटपुट, दो चीज़ निकालना था। तो यहाँ पे अब देखते हैं जो मेरा करंट का डायरेक्शन आया नीचे से ऊपर की तरफ, ये ऐसे जा रहा है zero point five five milli ampere का करंट फ्लो हो रहा है। तो इस वाले रेजिस्टेंस के अक्रॉस ड्रॉप कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका two point two point seven five volt. तो इस वाले इस इस वाले ब्रांच में यहाँ देखिए, यहाँ पे जब हम नीचे से ऊपर करंट जा रहा है तो यहाँ पे हम देख लिए कि यहाँ पे इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो ड्रॉप हो रहा है two point seven five volt हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए, ये जो ब्रांच है ये आपका फाइव किलो ओम का, और यहाँ का पोटेंशियल आपका दिया है माइनस थ्री वोल्ट, और यहाँ पे करंट नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है ऐसे, तो ये ड्रॉप भी ये होगा, तो यहाँ प्लस यहाँ माइनस देंगे, और ये जो ये जो इक्विवेलेंट वोल्टेज कितना आया two point seven five volt आया। तो ए वाले टर्मिनल पे नेगेटिव टर्मिनल का हमको अगर पोटेंशियल निकालना है तो क्या होगा, तो यहाँ हम देख रहे हैं कि पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव की तरफ जा रहे हैं, तो जब भी बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव पे जाएंगे तो क्या होगा कि जो नेगेटिव टर्मिनल पे वोल्टेज है उससे पॉजिटिव टर्मिनल पे बैटरी का वोल्टेज इंक्रीज होगा, बढ़ेगा। कितना से इंक्रीज होगा, प्लस बैटरी वोल्टेज से, जितना बैटरी वोल्टेज है वो ऐड हो जाएगा। यानी ये पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव, सॉरी यहाँ उल्टा बोल दिए, यहाँ पे क्या है कि हम प्लस से माइनस जा रहे हैं, तो प्लस से माइनस जाएंगे तो नेगेटिव टर्मिनल पे बैटरी वोल्टेज डिक्रीज होगा, माइनस से प्लस जाते तब इंक्रीज होता। यानी हम यहाँ प्लस से माइनस, प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं, तो ये वाले टर्मिनल पे पोटेंशियल कितना होगा, बैटरी वोल्टेज जितना है उतना से डिक्रीज हो जाएगा। तो हमारा जो पॉजिटिव टर्मिनल पे माइनस थ्री वोल्ट है, इससे बैटरी वोल्टेज माइनस कर दीजिए minus two point seven five, तो ये मेरा आ जाएगा नेगेटिव टर्मिनल का पोटेंशियल। और नेगेटिव टर्मिनल का पोटेंशियल कितना आ जाएगा, minus three minus two point seven five. जैसा कि आप इसमें यहाँ पे फिगर में देख पा रहे हैं कि जो ये वाले नेगेटिव टर्मिनल पोटेंशियल कितना आएगा, minus three minus two point seven five, यानी यहाँ से डायरेक्टली आप लिख सकते हैं minus five point seven five volt. और यही जो नेगेटिव टर्मिनल का जो पोटेंशियल होगा ये भी आउटपुट होगा। आप इधर से इजीली निकाल लिए, सेम इसी तरीक़ा से इधर से भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ ये जो छोटा छोटा कॉन्सेप्ट है इससे हम ये देख पाएँ कि कैलकुलेशन थोड़ा इजी हो गया कि अगर कि बैटरी वोल्टेज मुझे पता है, एक टर्मिनल का पोटेंशियल पता है तो दूसरे का आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ आप देखें कि भी आउटपुट निकालना था मुझे क्वेश्चन में, तो भी आउटपुट कितना आ गया, माइनस का फाइव पॉइंट सेवन फाइव, और करंट का डायरेक्शन भी पूछा था प्लस मैग्नीट्यूड, तो करंट कितना आ गया आपका जी माइनस का zero point five five milli ampere, यानी क्वेश्चन में दिया था जो डायरेक्शन उसका अपोजिट में आया। तो इसमें इस वीडियो में हम ये सीखे, एक तो डायोड का forward bias reverse bias check करना, और दूसरा diode based सर्किट को कैसे सॉल्व करते हैं।